की टॉप लीडरशिप हो या आप सभी जितने लोग हैं, सबने एक अपने नाम के आगे मोदी का परिवार लिखा है, किस तरह से इस कैंपेन को देखते हैं?
देखिए, माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, मेरा भारत मेरा परिवार, और वो अपने संबोधन की शुरुआत मेरे परिवार जनों कह करके करते हैं। और जो इंडी गठबंधन के भ्रष्टाचारी के भ्रष्टाचार के दलदल में डूबे हुए दल हैं और उनके नेता हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी के इस प्रचार से उनकी नींव हिल गई है। जो राजनीति को और पार्टियों को एक परिवार की जागीर बना करके रखे थे, आज वह जगी जागीर उनकी खिसक रही है। और देश किस प्रकार से प्रधानमंत्री जी के साथ खड़ा है, वह जो कैंपेन चल रहा है, मैं भी मोदी परिवार का सदस्य हूँ, तो यह अपने आप में एक जवाब है ऐसे परिवारवादी राजनीति करने वालों को कि मोदी जी देश के 140 करोड़ लोगों को अपना परिवार मानते हैं। वो केवल अपने परिवार को अपना परिवार मानते हैं, अपने बेटे को अपना परिवार मानते हैं, अपनी पत्नी को अपना परिवार मानते हैं, अपनी बेटी को अपना परिवार मानते हैं। अपने एक परिवार में किसी भी प्रकार से राजनीति कैद नहीं होनी चाहिए और राजनीति में जो अच्छे लोग हैं वो आगे आने चाहिए। और यही प्रचार आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने किया, तो इसी से मिर्ची श्री राहुल गांधी जी को भी लगी है, इसी से श्री lalu yadav जी को लगी है, इसी से श्री akhilesh yadav जी को लगी है, इसी से mamata banerjee जी को लगी है, इसी से स्टालिन जी को लगी है। जो परिवारवादी राजनीति करने वाले उनको सबको इसी के कारण से मिर्ची लगी।
140 करोड़ आबादी को प्रधानमंत्री ने अपना परिवार बताया, क्या लगता है इससे पहले एक बार विपक्ष ने चौकीदार का नारा दिया था जो कि उसमें मुंह की खानी पड़ी थी, इस बार फिर से किया है, तो जनता क्या इस पर फिर से
मुंह की खाना तो उनको ऐसे भी पड़ेगा, क्योंकि जनता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का चुनाव जनता लड़ रही है और मेरी जानकारी के अनुसार विपक्षी दल को अपने दल के लिए प्रत्याशी खोजना मुश्किल पड़ रहा है और जो प्रत्याशी बन रहे हैं उनका समर्थक उनसे कह रहा है, देखो हम अपने वोट की तो गारंटी ले सकते हैं, लेकिन हमारे परिवार का घर का भी वोट मिलेगा विपक्ष को या मोदी जी के खिलाफ, ये गारंटी नहीं है। फिर एक बार प्रचंड बहुमत की मोदी सरकार।
एक आखिरी सवाल है, अभी आप भी निकल रहे हैं, मीटिंग है कैबिनेट की, क्या कुछ Uttar Pradesh की तरक्की के लिए आज और चर्चा होगी?
नहीं, जो होगा कैबिनेट के बाद बताया जाएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।